सानन कमेटी की रिपोर्ट में हर भर्ती के लिए अलग परीक्षा प्रक्रिया। सरकार ने hamirpur में तृतीय श्रेणी पदों की भर्ती के लिए हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग की स्थापना का निर्णय लिया है दोस्तों। इससे राज्य के सार्वजनिक उपक्रमों, वार्डों, निगमों, स्थानीय निकायों इत्यादि के लिए विभिन्न पदों की भर्ती परीक्षा होगी। पेपर लीक मामले के बाद हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग को भंग कर दिया गया था। प्रदेश में नई भर्ती एजेंसी स्थापित करने को लेकर डॉक्टर दीपक सानन कमेटी एक रिपोर्ट सरकार को दे चुकी है। कमेटी दूसरी और अंतिम रिपोर्ट अक्टूबर के पहले सप्ताह में देने का प्रयास कर रही है। माना जा रहा है कि दूसरी रिपोर्ट में हर श्रेणी के पदों की भर्ती के लिए अलग-अलग परीक्षा प्रक्रिया होगी। इस संबंध में कमेटी चरणबद्ध तरीके से काम कर रही है ताकि भविष्य में होने वाले किसी भी परीक्षा पत्र के लीक होने की आशंका न रहे। पहली रिपोर्ट में दिए गए थे दो सुझाव। सानन कमेटी की ओर से सरकार को दी गई पहली रिपोर्ट में आवेदनकर्ता अभ्यर्थियों से सर्वप्रथम कंप्यूटर लर्निंग टेस्ट के साथ साथ सामान्य पात्रता परीक्षा लेने का सुझाव दिया गया था। ये दोनों परीक्षाएं देने के बाद ही प्रत्येक अभ्यर्थी प्रतियोगी परीक्षा की मुख्य परीक्षा के लिए पात्र होगा।